दोस्तों आरआरबी की ओर से बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये रेल्वे ALP TECHNICIAN के सिबीटी 2 एग्जाम का रिजल्ट जारी हुआ है और टोटल वैकेंसी के आठ गुना अभ्यर्थियों का चयन किया गया है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए और 16 अप्रैल 2019 को साइको टेस्ट होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते तो देख लेते पूरी जानकारी। अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों, रेल्वे ALP साइको टेस्ट की तैयारी करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बुक की लिंक मिल जाएगी, जहाँ से आप साइको टेस्ट के लिए बुक आसानी से डाउनलोड कर सकते हो और इस बुक के माध्यम से सौ प्रतिशत गारंटी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों रिजल्ट चेक करने के लिए आप सभी को आना है Indian railway dot G O dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ से आप अपनी अपनी जोन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे। हम एग्जाम्पल के लिए भोपाल बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आए, जैसा कि आप देख सकते हो पाँच अप्रैल 2019 को यहाँ पर सभी लिंक एक्टिवेट कर दिए गए। जी दोस्तों, कट ऑफ, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का स्टेटस आप यहाँ से देख सकते हैं। जी दोस्तों, click here for candidate log in to view their score card, इस लिंक पर जब आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने लॉग इन पेज खुलेगा और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल के कैप्चा फिल कर देने के बाद लॉगिन के बटन पर क्लिक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, और आपके सामने पूरे स्कोर कार्ड आपके सामने आ जाएगा कि आप कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए क्वालिफाई हो या नहीं। दोस्तों साथ ही साथ यह Official Notification जारी हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो ministry of railway railway recruitment board की ओर से। और इसके पहले जो प्रोविजनल स्कोर कार्ड जारी हुए थे, अब Final Score Card जारी हुए, जो आंसर की में सुधार करके ये स्कोर कार्ड जारी हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि 21, 22 और 23 जनवरी 2019 को जो एग्जाम कंडक्ट कराई गई थी और 8 फरवरी 2019 को जो एग्जाम कंडक्ट कराई गई थी, लार्ज नंबर ऑफ कैंडिडेट ने आंसर की पर आपत्ति दर्ज कराने के बाद प्रोविजनल आंसर स्कोर कार्ड को अब Final Score Card में बदल दिया गया है, यानी अब चेंज हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि पाँच अप्रैल 2019 को ये रिजल्ट जारी हुआ है और 16 अप्रैल 2019 तक आप देख सकते हो और 16 अप्रैल 2019 को आपकी साइको टेस्ट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पार्ट बी में आपको 35% लाना मैंडेटरी यहाँ पर बताया गया है और पार्ट ए का ये जो कट ऑफ जारी हुआ है आप यहाँ पर देख सकोगे। जी हाँ दोस्तों, 16 अप्रैल 2019 को आपकी साइको टेस्ट होगी, ये भी यहाँ पर बताया गया है। और साइको टेस्ट में पाँच बैटरी टेस्ट होगी, हर एक बैटरी टेस्ट में बयालीस अंक लाना मैंडेटरी है। अगर एक भी बैटरी टेस्ट में अगर आपके बयालीस अंक नहीं आते तो आप सीधे भर्ती परीक्षा से बाहर हो जाओगे। दोस्तों निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगी कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट में। और मॉक टेस्ट देने का लिंक जो है वो 10 अप्रैल 2019 को एक्टिवेट होने वाला है, जो कि 16 अप्रैल 2019 तक आप दे सकते हो। आरडीएसओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप मॉक टेस्ट दे सकेंगे। दोस्तों परीक्षा हॉल में जाते वक्त आपको विजन सर्टिफिकेट लेकर जाना है। या दोस्तों ये मैंडेटरी है, अगर आप विजन सर्टिफिकेट नहीं लेते जाते तो दोस्तों आपको एंट्री नहीं दी जाएगी परीक्षा हॉल में। या दोस्तों और एग्जाम डेट के चार दिन पहले आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएँगे, ई कॉल लेटर जारी होंगे कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जब एप्टीट्यूड टेस्ट का रिजल्ट जारी होगा उसके बाद एएलपी और टेक्नीशियन का जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उन सभी की लिस्ट जारी होगी। अभी तो टेक्नीशियन का रिजल्ट नहीं आएगा। जब एएलपी के कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट का रिजल्ट जारी होगा उसके बाद एक साथ ही एएलपी और टेक्नीशियन का फाइनल रिजल्ट आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ये भी यहाँ पर अधिसूचित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए आपको आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर विजिट करना होगा। साथ ही साथ आप अपने score card, cut off list और उसके साथ ही साथ शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट भी दे सकते हैं और किस किस बोर्ड का कितना कट ऑफ गया है पूरी जानकारी नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलने वाली है। सो चैनल के साथ आप जुड़े रहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको स्टेज थ्री यानी कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए सबसे महत्वपूर्ण किताबें दी गई है, जिसके माध्यम से आप आसानी से तैयारी कर सकते हो और सिलेक्शन ले सकते हैं।